हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Coal India Limited के ठेका मजदूर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आखिर इतना काम करने के बावजूद भी ठेका मजदूरों को एक भी रुपए बोनस के रूप में क्यों नहीं प्रदान किया जाता, इसको लेकर के जो है बीएमएस ने भी अभी आवाज़ उठाई है। इसी टॉपिक पर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दें कि दोस्तों डीजीएमएस का जो एग्ज़ाम होने वाला है दिसंबर के मंथ में, उन सभी एग्ज़ाम के लिए हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू नोट्स अवेलेबल है, जिसके माध्यम से आप लोग 100% तैयारी कर सकते हैं और एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं। पिछले बार भी हमारे सैकड़ों लोगों ने एग्ज़ाम क्लियर किया हुआ है सेकंड क्लास और फर्स्ट क्लास मैनेजरशिप का। इसके अलावा डीजे देशमुख वॉल्यूम थ्री का हमारे पास न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है 20 तारीख से। अगर आप लोग कोचिंग लेना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कीजिए, नंबर आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आउटसोर्सिंग मजदूरों को आठ हज़ार रुपये भी बोनस नसीब नहीं हो रहा है। Coal India Limited की रीढ़ है ये हमारे ठेका मजदूर, बावजूद इसके भी जो है उनको जायज़ हक नहीं मिल पाता। यहाँ तक कि उनको पर्याप्त मात्रा में जो उनका हक होता है सैलरी के रूप में, वो भी आधे से ज़्यादा ठेकेदार खा जाते हैं और उनको जो है अच्छे से सैलरी के रूप में राशि भी प्रदान नहीं होती है। दोस्तों, यहाँ तक कि मैनेजमेंट के पास भी ठेका मजदूरों का सही आंकड़ा नहीं है। कोयला उद्योग में फ़िलहाल जो है आउटसोर्सिंग में कार्यरत ठेका मजदूरों की संख्या लगभग तीन से चार लाख है, लेकिन Coal India Limited मैनेजमेंट के पास जो है ठेका मजदूरों का सही आंकड़ा भी नहीं है। हालाँकि जो है अपना एक जुलाई सन 2022 के आंकड़े के मुताबिक Coal India Limited में लगभग जो है 89,079 ठेका मजदूर ऐसे हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं। इनमें से सर्वाधिक जो है अपना एमसीएल में यानी कि इक्कीस हज़ार पाँच सौ नब्बे, एनसीएल में बीस हज़ार से ज़्यादा, एसईसीएल में चौदह हज़ार नौ सौ, डब्ल्यूसीएल में ग्यारह हज़ार, इसके अलावा बीसीसीएल में छः हज़ार एक सौ, ईसीएल में सात हज़ार, सीसीएल में जो है अपना छः हज़ार चार सौ इकसठ मजदूर जो है वो कार्यरत हैं। आपको बता दें कि यह जो है अपना सही है कि ठेका मजदूर वर्तमान में कोयला उत्पादन की रीढ़ है, परंतु इसको लेकर के जो है दस हज़ार रुपये बोनस मिले। इसको लेकर के बीएमएस के बड़े नेता केपी गुप्ता ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बीएमएस Coal India मैनेजमेंट से यह मांग करेगी, बावत जो है कोल मंत्री से भी यह जो है अपना बीएमएस इसकी वार्ता करेगी कि उनको जो है ठेका मजदूरों को भी कम से कम दस हज़ार रुपये बोनस के रूप में प्रदान किए जाए। आपको बता दें कि बोनस एक्ट के मुताबिक जो आपका सैलरी होता है ना, उसका 8.33 परसेंट बोनस के रूप में आपको जो है मिलता है। हर साल Coal India Limited में दुर्गा पूजा के समय में, यानी कि जो है अपना दशहरा के टाइम पर बोनस के रूप में राशि प्रदान होती है। इस बार भी जो है 28 को बैठक होने वाली है। पर दोस्तों बात है ठेका मजदूरों की। हमारे देश में जो है ठेका मजदूरों की संख्या लगातार बढ़ रही है और Coal India Limited में तो हम देख रहे हैं कि जितने हमारे कर्मचारी रजिस्टर्ड यानी कि गवर्नमेंट कर्मचारी नहीं है, उससे ज़्यादा जो है अपना प्राइवेट ठेका कॉन्ट्रैक्टर वर्कर हैं, जिनको बोनस के रूप में भी कुछ राशि नसीब होना ज़रूरी है। दोस्तों इसीलिए हम मांग कर रहे हैं Coal India Limited से और गवर्नमेंट से कि कम से कम जो है उनको दस हज़ार रुपये बोनस के रूप में प्रदान किए जाएं, ताकि वो लोग भी जो है अपना दिवाली के टाइम पर और दशहरा जो है अच्छे से मना पाएँ। क्या दोस्तों आप लोग ये चाहते हैं? तो आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल हमारा अच्छा लगता है तो चैनल को एक बार Subscribe ज़रूर कीजिए। Thank you friend, thanks for watching this video.